आज हम ये इजी Bag बनाएँगे जो बिगनर्स के लिए बनाने में बहुत आसानी होगी। इसका मेजरमेंट है साढ़े आठ इंच बाय साढ़े ग्यारह इंच। आप छोटा बड़ा फैब्रिक का पीस ले सकते हैं। इसके पीछे हमने ये रबर शीट अटैच की है और ये हम, ये मेरे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो मैंने अटैच किया। इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम अस्तर के लिए अलग फैब्रिक यूज़ करेंगे, लेकिन बहुत बार रबर शीट के ऊपर मशीन नहीं चलती है, इसके लिए मैंने ये अस्तर का, अस्तर के लिए कॉटन का फैब्रिक जोड़ा है। इसके कॉर्नर पर हमने 2.5 इंचेस का मार्क किया और ये मार्क इसके अंदर हमने रबर शीट डाली है, इसके लिए मार्किंग के बाहर से सिलाई की है, यह आप देख सकते हैं। और जो 2.5 इंच का मार्क है, ये मार्किंग के ऊपर हम यहाँ कटिंग करेंगे, यहाँ से और यहाँ से। और जैसे हमने एक कॉर्नर कटिंग किया है वैसे ही हम दूसरा कॉर्नर कट करेंगे यहाँ पे। और ये अस्तर के लिए हमने सेम साइज के दो अस्तर कॉटन के फैब्रिक के पीसेस लिए, साढ़े आठ इंच बाय साढ़े ग्यारह इंच। यहाँ पर भी 2.5 इंच का मार्क किया दोनों साइड और ये कटिंग किया है। इसके ऊपर भी हम इसी तरह से कटिंग करेंगे। ये हमने साढ़े दस इंच की जिपर ली, ये साइड साढ़े ग्यारह इंच है तो हमने ये जिपर साढ़े दस इंच की ली। यहाँ से रनर डाला, रनर डालने के बाद ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं, दो इंच बाय डेढ़ इंच। डेढ़ इंच मतलब ये जो अस्तर जिप की साइड है, सवा इंच भी आप ले सकते हैं, एक्स्ट्रा हम कट करेंगे। ये दो इंच की साइड है, यहाँ दो इंच की साइड है और ये सीधी साइड है, ऐसे रखी। ये सीधी साइड के ऊपर जीपर की बैक साइड रखी, इसे यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए इसे हमने सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक ऐसे ऊपर की साइड में किया, यहाँ एक फोल्ड दूसरा फोल्ड ऐसे ऊपर आएगा, ऐसे रखा, यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने दोनों साइड सिलाई की, यहाँ और यहाँ। ये होने के बाद जीपर के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम ऐसे कट करेंगे, ऐसे यहाँ पर भी। इसके बाद ये रनर की साइड ऐसे रखी, यहाँ दोनों सेम साइज साइड है, नहीं तो ये फ्रंट साइड में रनर की साइड ऐसे फ्रंट साइड में रहेगी। ये देखिए सीधी साइड हमने फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर दोनों साइड आधा आधा इंच हम छोड़ेंगे और इसके पीछे ये अस्तर की सीधी साइड अंदर एक पॉकेट भी आप बना सकते हैं। ऐसे यहाँ से यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए हमने ऐसे सिलाई की सिलाई होने के बाद अंदर की साइड में करते हैं। यहाँ यहाँ आप देख सकते हैं हमने सिलाई यहाँ से की है, यहाँ से सिलाई की और ये जिपर ऐसे आधा इंच छोड़ के हमने जॉइन की। ऐसे ही यहाँ पर सिलाई यहाँ से की और ये आधा इंच छोड़कर हमने ये जॉइन किया। ये होने के बाद अस्तर ऐसे बैक साइड में करते हैं, ऐसे करेंगे और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया। ये होने के बाद ये अस्तर की दूसरी साइड ऐसे रखी, ये सीधी साइड है, इसके ऊपर ये जिप की बैक साइड ऐसे रखी। दोनों साइड में आधा आधा इंच हम छोड़ेंगे, यहाँ आधा इंच, यहाँ आधा इंच। ये फैब्रिक की सीधी साइड यहाँ ऐसे, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की। ये होने के बाद अस्तर ऊपर की साइड में और ये फैब्रिक ऐसे किया, ऐसे ऐसे, और यहाँ पर भी हम टॉप स्टिच करेंगे। इसके बाद ऐसे रखा ये अस्तर एक साइड में, फैब्रिक एक साइड में, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और यहाँ जोड़ने के लिए हम इतनी space बीच में छोड़ेंगे, इतनी space छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ और यहाँ इतनी space हमने छोड़ी है। ये होने के बाद यहाँ कॉर्नर्स के ऊपर हम सिलाई करेंगे ऐसे। अब चाहे तो ये सिलाई दोनों साइड कर सकते हैं, या तो ये एक साइड में, ये एक साइड में, ऐसे हम चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई होने के बाद यहाँ से ये, यहाँ से ये रनर है, ये ओपन करेंगे, करेंगे बैग और यहाँ से बैग बाहर निकालेंगे जो हमने space रखी थी। ऐसे सीधी साइड करने के बाद यहाँ से चाहे तो बैग ये बाहर निकाल सकते हैं और ये जो ओपन space है ये हम पहले बंद करेंगे, अंदर की साइड में फोल्ड किया ऐसे और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया, इसके बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं। यहाँ ये जो कॉर्नर्स है ये हम ऐसे ऐसे करेंगे। बहुत सुंदर ये फिनिशिंग से जॉइंट होते हैं। देखिए बहुत यूज़फुल ये पाउच है और बहुत सुंदर ये बना है। और ये दोनों कॉर्नर्स आप देख सकते हैं।